नमस्कार किसान भाइयों, नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार।
मैं अभी बैठा हूँ ग्राम हेवरा जयसिंह में। हेवरा जयसिंह में राहुल मेंदोली जी के साथ हम बैठे हैं। इन्होंने हमारा मक्का इक्यानवे चालीस लगाया था, छह पैकेट तीन एकड़ में, और हम इन्हीं से बात करेंगे कि ये मक्का कैसा रहा, कैसा उत्पादन रहा और जमनेशन कैसा आया और अन्य किसानों को आप क्या सलाह देंगे। तो आप तो अपना पहले पूरा परिचय बताइए।
मेरा नाम राहुल मेहंदोले है, मैं ग्राम हेवरा जयसिंह का रहने वाला हूँ।
जी, मक्का कौन सा लगाया था आपने?
इक्यानवे चालीस।
कितना पैकेट था?
ये छः पैकेट।
कितने एकड़ में?
ये तीन एकड़ में।
तीन एकड़ में। तो ये कैसा जमनेशन कैसा आया था?
नहीं जमसन ठीक है, हाइट भी बढ़िया है इसकी, नॉर्मल है। मतलब इक्यानवे चालीस से ज़्यादा हाइट नहीं है इसकी, थोड़ी कम है।
हाँ हाँ
और भुट्टा भी उतने हाइट पे नहीं आता है, मतलब सिंपल हाइट पर रहता है, जैसे तोड़ने में आसानी भी हो सब चीज़ में।
हाँ हाँ। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि जो भुट्टा हमारे हाथ रखा हुआ है ये इक्यानवे चालीस का है। ये बहुत ही बड़ा साइज आता है भुट्टे का, वजनदार भुट्टा होता है और इसका जो है डेंटल किस्म का दाना आता है। साथ ही ये दाना भी हमारे पास रखा हुआ है, छोई भी पकड़िए आप, हमारे पास ये बारीक है और दाना भी हम अगर दिखाना चाहें तो ये आप देख सकते हैं। किसान भाई खुद आपको बताएंगे कि इसका दाना, छुई और भुट्टा कैसा रहा है।
हम्म भुट्टा भी मतलब दाना भी अच्छे मोटे इसके, और जो छुई है वो बा, बहुत बारीक रहती है।
जी, और हाइट मक्के की,
हाइट बाकी की सिंपल रहती है, बढ़िया।
अन्य मक्का जो आप लगाते आ रहे थे उसके अपेक्षा ये कैसा लगा?
नहीं उसके हाँ उसके अपेक्षा ये ठीक है।
बहुत अच्छा लगा है।
हाँ।
और अन्य किसान भाई को आप क्या रिक्वायरमेंट करेंगे?
कि इनका में चालीस जो मक्का है, एक नंबर मक्का है, कोई NATIONAL SEEDS का मक्का है।
जी, नेशनल सीड का और
और इसकी सबसे मतलब विशेषता है बहुत अच्छी है, तो इसकी हाइट भी कम रहती है और एक तो नॉर्मल तरीके मतलब उतनी ज़्यादा अपेक्षा बढ़ती भी नहीं है अदर मक्का की अपेक्षा।
विशेषताएं, तो अन्य किसान भाइयों को आप कहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा
ज़्यादा ज़्यादा ये मक्का लगाना चाहिए।
लगाना चाहिए। तो ये हमारे साथ थे किसान हेवरा जयसिंह के राहुल मेंदोले जी, जिनने छह पैकेट लगाया था तीन एकड़ में। और जैसे कि उन्होंने बताया कि मक्का जो है बहुत ही अच्छा है, डेंटल किस्म का था, भुट्टा वजनदार आता है, हाइट इसकी कम आती है। अन्य मक्का की अपेक्षा उनको ये मक्का बहुत ही अच्छा लगा और उन्होंने रिक्वायरमेंट किया है कि सभी जो भी किसान भाई हैं इस क्षेत्र के, वो इक्यानवे चालीस जो मक्का है ज्यादा से ज्यादा संख्या में लगाएं। और ये जो मक्का आपने कहाँ से लिया था?
ये दिलावर मोहगांव के जैन साहब के यहाँ से।
जैन कृषि केंद्र दिलावर मोहगांव से ने मक्का लिया था। और जैन कृषि केंद्र भी हमारे जो रिटेलर हैं वो काफी मक्का सेल करे हैं। और अन्य अन्य वैरायटी की आप मक्का लगाते आ रहे थे, तो इस मक्का लगाने से आपको कुछ बेहतर उत्पादन भी मिला है। कितने क्विंटल लगभग आप बता रहे थे?
हाँ करीबन ये पचपन साठ के समथिंग मक्का हुई थी।
साठ क्विंटल उत्पादन ये बता रहे हैं छह थैली का, यानी कि तीन एकड़ का उत्पादन साठ क्विंटल ये बता रहे हैं। एवरेज इनको आया है, चूंकि इनने थ्रेसिंग करके मक्का गहाकर बेच भी दिया है। तो धन्यवाद आपका बहुत बहुत, आपसे मिलकर अच्छा लगा। और आगे भी नेक्स्ट टाइम जब आप मक्का लगाएंगे हम आपका निरंतर आएंगे। धन्यवाद। मैं Lalit Raghuvanshi, field officer, headquarter Chand.